हेलो बेलकम बैक टू माई न्यू ब्लॉग और आज में बना रही हूँ हरी मिर्च और चीज के कॉम्बिनेशन के साथ भूटान की रास्टियल डिस्क जिसे दीपका पादूरकर को बहुत ज्यादा पसंद आई और उनकी रैस्पी बाइरल हो रही है चलो आज मैं भी बनाती हूँ वोई डिश चल और इसके लिए सबसे पहले मैं लोंगी एक पैन हम रखते हैं एक पैन और इसको करते हैं ओन इसमें डालती हूँ मैं तेल थोड़ा सा ही तेल तेल पड़ेगा और इसके लिए जनुत पड़ेगी हमें टमाटर की तीन से चार लैसनी कली हरी मिर्च बीच में से काटके में लेती हूँ और लेती हूँ दूबा निकल रहा है, सबसे पहले डालूंगी मैं इसमें कटा हुआ प्याज पीर, हरी मिर्च, उसके बार टमाटर, लेस्न, नमक, नमक, उसके बार ही, यह चीज और पानी इसको ड़के सकते हैंगे जब तक चीज मेल्ट नहीं होता है उसको ड़के रखेंगे उसके बाद बन जाएगी हमारी भूटान की एक राष्टिय डिश जो बहुत ही फेमस है इसे चावल के साथ खाया जाता है और देखिए बनके तैयार हो गई हमारी ये डिश गैस को आफ करते हैं और देखिए तैयार हो गई ये डिश एमा दस्ती जो भूटान की राष्टिय डिश है जिसे चावल के साथ सर्व किया जाता है चलिए खाके देखते हैं पहले बावल में निकाल के आपको दिखाती हूं मैं कैसी है ये डिश चीज और हरी मिर्च के कॉमिनेशन के साथ बनाई मैंने भूटान की डिश एमा दस्ती बहुत ये मिम